नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. प्रदेश के नए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव मुख्यमंत्री बनने के एक पखवाड़े बाद 27 को रीवा आएंगे। डॉक्टर मोहन यादव का मुख्यमंत्री बनने के बाद रीवा का यह पहला दौरा है। आपको बता दें, रीवा और शहडोल संभाग में शासन की योजनाओं के क्रियान्वयन, विकास कार्यों तथा कानून और व्यवस्था की समीक्षा के लिए सीएम का यह दौरा प्रस्तावित है। मुख्यमंत्री के प्रस्तावित दौरे की तैयारी की कमिश्नर अनिल सुचारी ने समीक्षा की। रीवा तथा शहडोल संभाग के कमिश्नर अनिल सुचारी ने कहा कि मुख्यमंत्री का 27 दिसंबर को रीवा में दौरा प्रस्तावित है। मुख्यमंत्री संभागीय समीक्षा बैठक में रीवा तथा शहडोल संभाग में सभी प्रमुख कार्यों की समीक्षा करेंगे। बैठक में लोक निर्माण विभाग, पीएचई विभाग, ऊर्जा विभाग, आदिम जाति कल्याण विभाग, राजस्व विभाग, कृषि विभाग, खाद्य विभाग, ग्रामीण विकास विभाग, सामाजिक न्याय, स्वास्थ्य तथा नगरीय प्रशासन विभाग की योजनाओं की समीक्षा की जाएगी। उनके साथ साथ धान उपार्जन पात्र हितग्राहियों को खाद्यान्न वितरण, स्वास्थ्य विभाग की योजनाओं, किसान क्रेडिट कार्ड तथा आयुष्मान कार्ड जैसी योजनाओं की भी समीक्षा की जाएगी। बैठक में विकसित भारत संकल्प यात्रा की प्रगति तथा उपलब्धियों को भी प्रस्तुत किया जाएगा। कमिश्नर ने कहा कि सभी संभागीय अधिकारी बैठक में अनिवार्य रूप से उपस्थित रहें। संबंधित विभागों के जिलाधिकारी भी अनिवार्य रूप से उपस्थित रहेंगे। निश्चित एजेंडा बिंदुओं की जानकारी 23 दिसंबर यानी कि आज शाम 5 बजे तक कमिश्नर कार्यालय में उपलब्ध करा दी गई। बैठक में सड़क, सिंचाई, कृषि, पर्यटन, औद्योगिक विकास सहित संभाग की सभी प्रमुख योजनाओं की क्रियान्वयन तथा उपलब्धियों को प्रस्तुत किया जाएगा। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री के प्रस्तावित दौरा संपन्न होने तक सभी तरह के अवकाशों पर प्रतिबंध रहेगा। सभी संभागी तथा जिलाधिकारी निर्धारित मुख्यालय में रहें। आपको बता दें कि आज से मुख्यमंत्री मोहन यादव को पदभार ग्रहण किए हुए 10 दिन हो गए हैं, जिसके बाद मुख्यमंत्री मोहन यादव लगातार एक्शन में नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही अपनी पहली बैठक में उन्होंने कुछ अहम फैसले भी किए। अब मुख्यमंत्री रीवा और शहडोल दौरे पर हैं, जहां वे शासन के द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के बारे में जानकारी देंगे। आपको बता दें कि इसके लिए मुख्यमंत्री ने अपने 10 अधिकारियों को भी नियुक्त कर दिया है, जो कि शासन की योजनाओं के क्रियान्वयन की समीक्षा कर उसकी जानकारी मुख्यमंत्री मोहन यादव तक पहुंचाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।